सूरज चमक रहा था नदी के पास एक छोटे से आश्रम में गौरी रहती थी ये आश्रम बहुत ही शान्त और सुन्दर था जहां हर कोई शान्ती और सुकून की तलाश में आता था गौरी अपनी दया और पवित्रता के लिए जानी जाती थी वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तयार रहती थी और उनके चेहरे पर हमेशा एक दिव्य मुस्कान रहती थी लेकिन गौरी के मन में एक राज छुपा था वह अकसर नदी के किनारे बैठ कर गहरे विचारों में डूबी रहती थी जैसे कि कोई गहरा रहस्य उनके दिल में बसा हो वो शंकर से बहुत प्यार करती थी जो थे शक्तिशाली और रहस्य मैं संहार के देवता शंकर की तपस्या और उनकी शक्ति ने गौरी को बहुत प्रभावित किया था सब ने उन्हें ऐसा करने से मना किया गाव के बुज़ुर्ग और उनके परिवार के लोग हमेशा उन्हें समझाते थे कि शंकर एक तपस्वी है और उनके साथ जीवन बिताना आसान नहीं होगा उन्होंने कहा शंकर एक तपस्वी है उनका जीवन बहुत कठिन और साधारण है वो दुनियादारी से दूर रहते हैं उनका जीवन एकांत और तपस्या में बीचता है लेकिन गौरी का दिल नहीं माना वह जानती थी कि उनका प्यार सच्चा है और वह किसी भी कठिनाई का सामना करने के लिए तयार थी शंकर के लिए उनका प्यार सच्चा और अटूर था गौरी ने ठान लिया था कि वह अपने प्यार के लिए किसी भी हद तक जाएंगी और शंकर के साथ अपना जीवन बिताएंगी शंकर का दिल जीतने के लिए द्रिड संकल्पित गौरी ने कठोर तपस्या शुरू कर दी उन्होंने अपने घर की सुक सुविधाओं को त्याग दिया वो जंगल में ध्यान करने लगी कठोर मौसम और जंगली जानवरों का सामना पूरे साहस से किया सालों साल बीटते गए, दशकों में बदल गए लेकिन गौरी का संकल्प कभी नहीं डिगा उनकी भक्ती और त्याग उनके प्यार की गहराई का प्रमान थे गहरे ध्यान में लीन शंकर गौरी की उपस्थिती से अंजान रहे खालांकि अन्य देवताओं ने उनकी भक्ती देखी वे उनकी अटूट प्रतिबधता से प्रभावित हुए उन्होंने गौरी की परीक्षा लेने का फैसला किया देवता ब्राह्मनों का रूप धारण करके गौरी के सामने प्रकट हुए तुम खुद को इतनी तकलीफ क्यों दे रही हो उन्होंने पूछा शंकर एक तपस्वी है वो कभी तुम्हारे प्यार का जवाब नहीं देंगे गौरी का दिल दर्द से भर गया लेकिन शंकर में उनका विश्वास अडिक था मेरी भक्ति किसी इनाम के लिए नहीं है उन्होंने जवाब दिया मैं तो बस शंकर की खुशी चाहती हूँ उनके जवाब ने देवताओं का दिल छूलिया उन्होंने अपना असली रूप धारण कर लिया देवता उनके धैर्य को देखकर चकित थे उन्होंने महसूस किया कि गौरी का प्यार सच्चा और निस्वार्थ था ये एक ऐसा प्यार था जो पहचान पाने का हक रखता था देवता शंकर के पास पहुँचे वे सभी एक महत्वपूर्ण संदेश लेकर आये थे उन्होंने शंकर को गौरी की तपस्या उनकी अटूर भक्ती और उनके निस्वार्थ प्रेम के बारे में बताया गौरी ने वर्षों तक कठोर तपस्या की थी केवल शंकर को प्रसंद करने के लिए देवताओं ने शंकर को गौरी की तपस्या की गहराई और उसकी भक्ती की शक्ती के बारे में विस्तार से बताया गौरी का प्रेम और समर्पन अद्वितिये था गौरी के समर्पन से प्रभावित होकर शंकर ने आखिरकार अपनी आखें खोली उनकी तपस्या ने शंकर के हृदय को छू लिया था उन्होंने गौरी की भावनाओं की गहराई को समझा शंकर ने महसूस किया कि गौरी का प्रेम सच्चा और निस्वार्थ था वो उनसे मिलने के लिए तैयार हो गए शंकर ने निर्णे लिया कि वह गौरी के समर्पन का उत्तर देंगे शंकर की सहमती की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई हर कोई इस शुब समाचार से प्रसन्न था स्वर्ग में खुशी मनाई गई देवताओं ने इस अद्भुद घटना का जश्न मनाया देवताओं ने गौरी पर फूल बरसाए उनकी अटूट भक्ती के लिए उन्हें आशीरवाद दिया यह एक दिव्यक्षन था गौरी को उनकी तपस्या और भक्ती के लिए सम्मानित किया गया देवताओं ने उन्हें आशीरवाद दिया और उनके समर्पन की सराहना की यह एक ऐसा क्षन था जिसे स्वर्ग और पृत्वी दोनों ने मनाया आखिरकार उनके विवाह का दिन आही गया इस भव्य आयोजन के साक्षी पूरा ब्रह्मांड बना शंकर, महाविनाशक और गौरी, प्रेम और भक्ती की प्रतिमूर्ती पवित्र विवाह बंधन में बंध गए उनका मिलन केवल शारेरिक ही नहीं था यह दो शक्तिशाली ब्रह्मांड ये शक्तियों शिव और शक्ती के मिलन का प्रतीक था शिव चेतना का प्रतिनिधित्व करते हैं और शक्ति उर्जा का गौरी और शंकर की कहानी हमें सिखाती है कि प्रेम और भक्ति ब्रह्मान्ड में सबसे शक्तिशाली ताकतें हैं। ये मर्दाना उर्जा, शिव को संतुलित करने में स्त्री उर्जा, शक्ति के महत्व पर प्रकाश डालता है। गौरी के अटूट विश्वास और प्रेम ने शंकर को बदल दिया। इसने उन्हें उनके अलगाव से बाहर निकाला। ये दर्शाता है कि प्रेम में सबसे जंगली दिलों को भी ठीक करने और बदलने की शक्ति है। गौरी और शंकर की कहानी सिर्फ एक कहानी नहीं है। ये एक ऐसी कथा है जो सदियों से हमारे दिलों में बसी हुई है। ये हमारी आध्यात्मिक यात्रा के लिए एक मार्ग दर्शक है। ये हमें दिखाती है कि कैसे हम अपनी जीवन में संतुलन और शांती पा सकते हैं। ये हमें भक्ती का सही अर्थ, द्रिड़ता की शक्ती और दिव्य प्रेम की सुंदर्ता सिखाता है। ये हमें सिखाता है कि सच्ची भक्ती में समर्पन और विश्वास का कितना महत्व है। यह हमें याद दिलाता है कि सच्चा प्यार, धैर्यवान, निस्वार्थ और स्थाई होता है यह प्रेम हमें एक दूसरे के प्रति सम्मान और करुणा का महत्व सिखाता है इसमें किसी भी बाधा को दूर करने की शक्ती होती है यह हमें सिखाता है कि कैसे हम अपने जीवन की चुनोतियों का सामना कर सकते हैं और उन्हें पार कर सकते हैं यह शाश्वत प्रेम कहानी हमें प्रेरित करती रहती है हमें उस दिव्य चिंगारी की याद दिलाती है जो हम सभी के भीतर रहती है यह हमें प्रेरित करती है कि हम अपने जीवन में प्रेम और भक्ती को कैसे बनाए रखें यह कहानी हमें यह भी सिखाती है कि कैसे हम अपने जीवन में सकारात्मक्ता और आशा को बनाए रखें ये हमें याद दिलाती है कि हमारे भीतर की दिव्यता हमें हर परिस्थिती में मार्क दर्शन करती है झाल परिस्थिती दिलाती है झाल झाल